नमस्ते बच्चों, हमेशा खुश रहो। मैं JVN doctor Nirupama Harshvardhan, faculty of education and methodology, Jayoti Vidyapeeth महिला विश्वविद्यालय जयपुर से। बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे कहानी के स्वरूप और उसकी परिभाषा के बारे में। बच्चों, आप तो जानते हो कि कहानी कोई आज की विधा नहीं है। कहानी बहुत ही प्राचीन समय से हम अपने बुज़ुर्गों से, दादी से, नानी से सुनते आए हैं। कहीं पुराणों में, वेदों में कितनी कहानियाँ भरी पड़ी हैं। तो कहानी जो है वो बहुत ही प्राचीन समय से चली आ रही है और कई बार उसका मौखिक रूप हमें दिखता है। कितने लोगों ने, बहुत से प्रसिद्ध व्यक्तियों ने कहानियाँ कही हैं, उपदेशात्मक कहानियाँ कही हैं, जिनका कोई हमें नाम तो नहीं मिलता है रचनाकार का, लेकिन कहानियाँ ज़रूर हमें मिलती हैं। और वैसे भी कहा जाता है कि जो जब से मनुष्य ने अपनी संवेदनाओं, भावनाओं और संवेगों को अभिव्यक्त करने की क्षमता पाई है, तभी से वो कहानी सुनता आया है। कहानी कहना और सुनना व्यक्ति की नैसर्गिक आवश्यकता रही है। कहानी के माध्यम से व्यक्ति ने अपनी सामाजिकता का विकास भी किया है, क्योंकि कहानी ने मनुष्य को जीवन उपयोगी उपदेश भी दिए हैं। जब हम कहानी के आधुनिक स्वरूप को देखते हैं तो पाते हैं कि कहानी घटनाओं का संयोजन मात्र ही नहीं है, बल्कि मानव जीवन की जटिलताओं, विद्रूपताओं तथा उसके अंतर्विरोधों को व्यक्त करने का सशक्त साहित्यिक रूप भी है। इसीलिए आज भी ये एक लोकप्रिय विधा मानी जाती है। अब बात करते हैं कहानी की परिभाषा के बारे में। कहानी को परिभाषित करने का प्रयास सबसे पहले पश्चिम में ही हुआ है और इसीलिए कहानी के लिए जो भी पाश्चात्य विद्वान हुए हैं, उन्होंने जो परिभाषाएं दी हैं उनको हम आज समझेंगे। सबसे पहले विद्वान हैं हडसन। हडसन ने अपने ग्रंथ an introduction to the study of literature में कहानी के विषय में लिखा है कि उसमें एक मूल भाव होता है और उस मूल भाव का विकास तार्किक निष्कर्षों के साथ लक्ष्य की एक निष्ठता से सरल स्वाभाविक गति से किया जाना चाहिए। छोटी कहानी आकार में इतनी बड़ी होनी चाहिए कि उसे एक ही बैठक में पढ़ा जा सके। तो विद्वान हडसन ने जो अपने पुस्तक है उसमें an introduction to the study of literature में कहा है कि जो कहानी है वो आकार में इतनी छोटी होनी चाहिए या इतनी बड़ी होनी चाहिए कि उसे एक ही बैठक में पढ़ा जा सके, मतलब एक सिटिंग में पढ़ा सके, पढ़ा जा सके, यानी कि एक बार में उसको ख़त्म किया जा सके।
एलन पो ने कहा है कि कहानी वो गद्य विधा है या वो गद्य कथा है जो आधे घंटे से लेकर दो घंटे तक में समाप्त हो जाती है। तो एलन पो कहते हैं कि कहानी जो है वो इतनी बड़ी होनी चाहिए कि या तो वो आधे घंटे, उसका जो समय है वो आधे घंटे से लेकर दो घंटे तक में समाप्त हो जाए, आधे घंटे में हो जाए, तीन दो घंटे में हो जाए, डेढ़ घंटे में हो जाए। तो इस प्रकार से कहानी जो है वो आधे घंटे से लेकर दो घंटे तक में समाप्त हो जाए, मतलब कि वो इस तरह की उसके रचना होनी चाहिए और इतनी बड़ी होनी चाहिए कहानी। एंटन चेखव जो विश्व के सबसे बड़े कथाकार माने जाते हैं, इनके अनुसार कहानी में साधारण से साधारण बातों का वर्णन किया जा सकता है। बहुत साधारण से बातें, उसके सत्य की बात, उनके दो दोस्तों के वार्तालाप की बात, दो दोस्त दोस्तों दोस्तों की वार्तालाप, तो इस प्रकार से कुछ भी कहानी का विषय हो सकता है। वो कहते हैं कि साधारण से साधारण बातों का वर्णन भी कहानी में हो सकता है। इसी प्रकार हम देखते हैं कि कहानी की अन्य जो परिभाषा है, जेम्स डब्ल्यू लिन ने कहा है कि किसी एक पात्र के जीवन में आने वाले किसी मोड़ को संक्षिप्त और नाटकीय ढंग से किया गया चित्रण ही कहानी है। तो जेम्स डब्ल्यू लिन कहते हैं कि किसी एक पात्र के जीवन में आने वाले किसी एक मोड़ का, किसी भी एक मोड़ का, मतलब ये किसी एक घटना हो सकती है, कोई एक कोई बात हो सकती है। तो एक ये कहते हैं कि किसी पात्र, किसी एक ही पात्र के जीवन में आने वाले किसी मोड़ का संक्षिप्त और नाटकीय ढंग से किया गया चित्रण ही कहानी है। तो जो हमारे यहाँ इन, इन्होंने पाश्चात्य विद्वानों ने तो ये परिभाषा दी, हमारे भारतीय जो विद्वान हैं उन्होंने, उनमें जो मुंशी प्रेमचंद जी हैं उन्होंने कहानी के बारे में क्या कहा है इसको भी अपन जानें कि वो कहते हैं कि कहानी एक रचना है जिसमें जीवन के किसी अंग या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य रहता है। सबसे उत्तम कहानी वही है जो किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो। तो मुंशी प्रेमचंद जी कहते हैं कि कहानी वही है जिसमें जीवन के किसी एक अंग या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित प्रदर्शित किया गया हो, यही लेखक का उद्देश्य हो। और उत्तम कहानी भी उन्होंने कहा है कि वही मानी गई है उत्तम कहानी, उन्होंने उसी को कहा है जो किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो। राजेंद्र यादव जी कहते हैं कि अनुभव की प्रामाणिक अभिव्यक्ति ही कहानी है।
कि जो अनुभव है उसकी प्रामाणिक अभिव्यक्ति ही कहानी है। मोहन राकेश जी का कहना है कि कहानी न तो घटनाओं का ब्यौरा है और न ही जीवन का लेखा जोखा, बल्कि कहानी की मूल चेतना है व्यक्ति के दर्द को उभारना। वो कहते हैं कि कहानी न तो घटनाओं का ब्यौरा है और न ही जीवन का लेखा जोखा। कोई हमें लेखा जोखा नहीं बताना है, कोई ब्यौरा नहीं बताना है किसी बात का, बल्कि कहानी क्या है कि कहानी है, कहानी की जो मूल चेतना है वो क्या है कि व्यक्ति के दर्द को उभारना। जयशंकर प्रसाद जी कहानी के सौंदर्य का मूल्य कहानी का रस मानते हैं। इसी प्रकार इलाचंद्र जोशी मानते हैं कि कहानी जीवन की परिस्थितियों को स्वाभाविक गति प्रदर्शित करने वाली विधा होती है। अज्ञेय जी का कहना है कि कहानी एक सूक्ष्मदर्शी यंत्र है जिसके नीचे मानवीय अस्तित्व के दृश्य खुलते हैं। तो इस प्रकार से पाश्चात्य और भारतीय विद्वानों ने इसकी परिभाषा दी है कहानी की और विभिन्न प्रकार से कहानी को परिभाषित किया है। हम देखते ही आ रहे हैं कि प्राचीन काल से ही कहानी मौखिक रूप में हमारे सामने है और अगर देखें तो इन सब का सार यही निकलता है कि कहानी जो है आधुनिक साहित्य की वो विधा है जो गद्य और में और छोटे आकार में रची जाती है और मानव जीवन या जगत की किसी एक घटना, वस्तु, व्यक्ति, स्थिति, मनोभाव या विचार को लेकर अपना स्थापत्य इस तरह निर्मित करती है कि पाठक उसके पढ़ उसे पढ़कर अभिभूत हो जाए और रसिक्त हो जाए। ये अपने आप में कोई मुकल्लम, मुकम्मल और अंतिम परिभाषा नहीं है, बल्कि सुविधा के लिए हम कह सकते हैं कि कहानी गद्य और लघु आकार में लिखी ऐसी रचना है जिसमें एक मूल संवेदना हो और उस संवेदना की तार्किक प्रभान्विति हो। उसमें जीवन के किसी एक सत्य की सत्यखंड की प्रतिष्ठा हो और यह प्रतिष्ठा इतनी रोचक और आकर्षक हो कि पाठक की रुचि उसमें बनी रहे। पाठक कहानी को एक बार पढ़ना आरंभ करे तो उसे समाप्त करने के बाद ही उसे छोड़े और यही कहानी की मुख्य ताकत होती है। ये तभी संभव हो सकता है जब कहानी मानव जीवन और उसकी स्थितियों का विश्वसनीय और प्रभावशाली चित्रण प्रस्तुत करे। तो बच्चों, हमने देखा कि कहानी क्या है, उसकी एक मूल संवेदना होती है और कहानी को गल्प, आख्यायिका भी कहा जाता है और कहानी को विभिन्न नामों से पुकारा जाता है, कथा भी कहा जाता है। तो कहानी के परिभाषा विभिन्न विद्वानों ने अपने अपने ढंग से दी है और कहानी लघु, कहानी का लघु आकार होता है, उसकी एक संवेदना होती है, उसका एक मूल भाव होता है, उसके में एक पात्र होता है, यानी कम पात्र होते हैं। तो इस प्रकार हमने जाना कि कहानी क्या है और मुझे विश्वास है कि आपको ये समझ में आया होगा कहानी की परिभाषा। फिर भी आपकी कोई जिज्ञासा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको इसका उत्तर दूंगी। और कहानी के बारे में और अन्य बातें मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। नमस्कार।